गेफ्ट्स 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 जी हाँ गाईज वो तमाम गेफ्ट्स जिनकी आप सर्चिंग कर रहते हैं यूट्यूब की पर अपने प्यारों को देने के लिए चायो वेडिंग में हो बर्ड़े गेफ्ट हो या बेस्ट विश्ट वह तो गाईज मैं परवाइड करता ह आपको तमाम गेफ्ट्स जिनकी मैं अन्बॉक्सिंग करता हूँ और मैं आपको गाईड करता हूँ और उनकी प्राइज बताता हूँ गाईज मैं जितने भी गिफ्ट्स हैं वो सब 500 के करीब करीब होते हैं 500 550 के करीब करीब तो गाईज मैं परवाइड करता हूँ आपको आज की में मैंन बॉक्सिंग करने जा रहा हूं इसी तरह एक और गिफ्ट की लवली फोटु फ्रेंड ब्लॉक यह आप देख सकते हैं गाईज यह इसकी बेक साइड उससे पर अगर आप लोग ने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब के क्लिक करें और साथ बने मिल आइकन को जरूर दबाएं तो इससे होगा कि मेरे हर नए आने वाली वीडिकर नॉक्केशन आप तो बर्वत मिलता रहेगा बात स्टार्ट करते हैं आप किसी भी पुशी की मौके पर अपने प्यारों को जब गिफ्ट करना चाते हैं तो आप य आज मेरे तीसरी वीडियो है यह है फोटो फ्रेम क्लॉक यह आप देख सकते हैं मैं इसकी आज अन्बोक्सिंग करूंगा आप मेरे साथ जोड़े रही हैगा बढ़ते हैं इसकी अन्बोक्सिंग की तरफ और इसके बाकी फंक्शन देख रहते हैं तो जी गाइस यह हमारा प्रावली फोटो फ्रेम क्लॉक यह आप देख सकते हैं बहुत ही बेतरीन डिजाइन किया गया इसको गाइस प्राइस की बात करें तो यह मुझे मिला है 500 रुपे का लोकल मार्कीट में यह इसली अवैलेबाल होता है यह हर गिफ्ट से यह किसी भी स्टोर से यह आपको मिल जाता है तो इसके अंदर मिल जाता है हमें एक कलर पिंक कलर और रेड सिल्वर ब्लेक अच्छा इसके अंदर कलर का डिफरेंस है और कुछ भी नहीं है सिर्फ कलर चेंज है डिजाइन सबको एक ही दिया गया हुए और सबके मॉडल नमबर चेंज है इसके अंदर चार कलर हम मिल जाते हैं उसका मोडल नंबर है वाई जैल डेबल सेवन टू एट ए तो चलें गाइज इसको बिना वक्त जाय कि अन्बोक्स कर लेते हैं अन्बोक्सिंग करने के लिए सबसे पहले टीव टैप को रिमूव करना होगा और इसे निकाल लेते हैं वक्त से बाहर वाओ गाईज यह आप देख सकते हैं कितना प्यारा डिजाइन किये गए इसको कितनी बेटरीन लुक के इसकी यहाँ पर लगेंगे हमारी दो पिक्चर यह है लारम कलॉक कितना बेटरीन डिजाइन किये गए इसको गाईज अच्छे इसकी बेक साइट पर देखें तो इसके अंदर डलेगी एक 1.5 वाल्ट की बेटरी अच्छा करी इसके अंदर पिक्चर लगाने के लिए सबसे पहले इन स्क्रू को रिमूव करना होगा सारो सब के सब को और फिर इसके अंदर हम लगा पाएंगे अपनी फोटू इसका पीछे रखने के लिए इसके पीछे दीगी इस पोट ये इस तरह से इसको ओपन करके आम इसको इस तरह रख पाएंगे इस तरह से तो आप इसके अंदर अपनी यादगार फोटू लगा सकते हैं कोई भी अगर आप अपने प्यारों को गिफ्ट करना चाहें तो बहुत ही बेटरीन फोटू फ्रेम है तो चलें बेटरीज लगा के इसको हम चेक कर लेते हैं कि यह लारम क्लॉक अन होती भी है या नहीं यह आप देख सकते हैं यह ओन हो चुकी है अब हम चेक करेंगे इसका अलारम अलारम अन करने के लिए यहाँ पर स्विश दिये गए इससे अन करेंगे वाओ गाईस यह देख सकते हैं अलारम इसका अन हो चुका है अलारम का साउंड की बात करें तो बहुत ही बेतरी साउंड है बहुत तेज आवाज है इसकी तो अमीद है काईस आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें मिलते हैं